सो हाई गाई स्वागा था आपका एक बार फिर से हमारे चैनल में तो दोस्तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि हम लोग सी लेंग्वेज के कुछ कुछ कुश्चन को देखने वाले जो आपके एक्जामिनेशन में बहुत ही मदद करने वाली देखने तो यह क्या है एक सेकंड आप अगर सी ओईटी दे रहे हो या जामिया दे रहे हो या इवन आपनिमशेक्ट दे रहे हो निमसेचित जी से आप बोलते ओ फिर या आप नाराश्ट्रा सी उटी के लिए तो यह इंपॉर्टेंट है यह आप कोई भी इंट्रेंस एक् होंगे हाई लेवल लेंग्वेज से कुश्चन होंगे तो हम लोगों ने अपना डॉट बैच है मारस्ता सेटी के लिए जो डॉट बैच है उसमें हम लोगों सी लेंग्वेज स्टार्ट किये हैं अभी इसमें डेटर टाइप्स खतम किया है कल हम लोग में ऑपरेटर को खतम किया है फिर आपका जो है क्या वेरेवल वगेरा जो इस तरी है जो बेसिक बेसिक करवाऊंगा यूट्यूब पर पूरा उसके लिए आप बेफिकर रहों अगर आप हमारा डॉट वैच को जोईन करना चाहते हो तो वह भी आप आप mca.in.in पर जाकरके कर सकते हो यह बहुत अफोर्ड़वल प्राइस में इसमें सब चीज मिलेगा आपको पीडियाफ है इसमें फिर आपके नोट्स है इसमें लेक्चर्स हैं विडियो लेक्चर्स हैं सारे सब्जेक्ट्स के फिर आपका मॉक टेस्ट हो जाएगा फिर आपका टेस्ट स्रीज होगा जो भी है मॉक टेस्ट यह दोनों एक ही है फिर टॉपिक वाइज टेस्ट है कम्प कोई भी problem है तो आप हमसे directly contact कर सकते हो तो चलिए questions की हम लोग बढ़ते हैं C language important है और बहुत ही ज्यादा important है और इससे questions आते हैं इसी टाइप की questions आपको देखने को मिलेंगे तो देखिए यह रहा फर्स्ट questions को हम लोग discuss करते हैं How many characters can string hold when declare as a follow How many characters can string hold when declare as follows तो string क्या होता है जैसे कि हम लोग ने बताया थी कि string को में अगर आप कोई भी चीज define करना चाते हो जैसे कि str यहाँ पर आप किसी का नाम किसी का नाम ले लो या मेरा ही नाम ले लो तो राहूल जैसे हम लोगों ने character आपका single inverted comma के अंडर जो है store होता है ठीक है तो यह एक character हो गया यह पूरा का पूरा string हो गया तो यह पूछा जा रहा है कि जो हम care name है महानलोब variable का name हो जागा है यहाँ पर कुछ भी इसके अंदर जो value दिया गया है तो कितने character का string होगा मतलब कितने character का होगा जैसे हम लोगों ने यहाँ पर string store करवाया है रहूल नाम का तो यहाँ पर कितने character है तो r है एक a a a है फिर h है u है फिर l है तो एक दो तीन चार पांच पांच character का हमारे पास string है हम लोगों ने string store करवाया है उसलिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि name के अंदर जो हम लोगों ने 20 इस define किया है तो उसमें कितने character का string store होगा तो और विस सी बात है इसके अंदर कितने थे इसके इसके पांच character थे तो पांच character का एक string declare हो उसी तरीके से यहाँ पर 20 character है 20 character तो 20 जो है आपका कि इसके 20 character का एक string declare होगा तो इसका जो correct answer हो जाएगा वह 20 हो जाएगा जैसे कि हम लोग ने string में कोई भी character store करवा है ठीक है कोई भी character store करवा है जैसे कि हाँ माल लो ABC ABC string करवा है तो यह कितने character है इसमें एक दो तीन character है तो तीन character है तो तीन character का एक string यहां पर store होगा उसी तरीके से 20 character का एक string store होगा तो यहीं पर पुछा गया how many characters can a string hold when declared as a follows ठीक है तो यह रहा तो first का answer जो हो जाएगा वो हो जाएगा 3 अब चलिए दूसरा में what is the 16-bit compiler रेंज फोर इंटीजर एलाओ छोड़ो एलाओ what is the 16-bit compiler एलाओ रेंज फोर इंटीजर कॉंस्टेंट तो जैसे ही कल हम लोग ने बता रहा था data type पढ़ रहा था तो इंटीजर कितने बाइट रिस्टोर करता है फ्लोट कितने बाइट रिस्टोर करता है तो मैंने बता रहा था कि इस पर questions आने वाले हैं और देखो same questions आ ही गहें तो कितने 16-bit compiler कितना जो है रेंज अलाओ करेगा तो वो अलाओ करेगा हमारा ये माइनस 3-2, माइनस 3-2, 7-6, 8, 2, 3, 2, 7, 6, 7, what is the 16-bit compiler? अलाओ range for integer constant तो ये integer के लिए जो है हमारा माइनस 3-2, 7, 6, 8 और फिर इसतना range रहता है इसका तो हम लोग ने कल डिसकस भी किया था इसका कि range है फिर कितने bit का होता है integer तो integer 4 bit का होता है range कहां से कहां तक होता है तो range जो है 3-2, 7, 6, 8, minus 2, 3, 2, 6, 7, positive में होता है ये चलिए थर्ड में पूछते हैं to perform a task very quickly to enable the program to be run on multiple platform तो देखो low level language क्या है high level language क्या है ये सब सब डिसकस किया हुआ है वहाँ पे तो हमारा जो है to enable the program to run multiple platform यह हमारा इसका correct answer होगा multiple platform मतलब DOS में same program जो हमरा DOS में भी run करेगा Windows में भी run करेगा Mac में भी run करेगा सब जगह जो different platform है सब में जो हमारा perform करता है तो using low level language तो यह advantages नहीं है to enable the program to be run on multiple low level जो है program वो सब जगह platform पे run नहीं करेगा ठीक है तो यह होता है C हमारा low level language ही है C हमारा low level language ही है ठीक है तो यह different platform पे नहीं करता है मतलब एक program आप सिर्फ Windows पे चला सकते हो Mac पे नहीं चला सकते हो वही same program फिर वही same program आप DOS पे भी नहीं चला सकते हो तो यह हमारा low level का concept होता है ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते है translate for low level programming language as term मतलब low level programming को जो translate करता है वो क्या होता है उसे क्या बोलते है तो assembler जो है हमारा low level program को low level language को translate करता है ठीक है assembly language तो यह रहा What will be the result of length variable after execution of the program statement देखो फिर इसका length पूछा गया है मतलब कि इसका length पूछा गया है कितने length है मतलब character एक तरीके से character कितने character है partial although कितने character है इसके अंदर तो space भी एक character के रूप में ही define किया जाता है तो इस यहाँ पर देखो यहाँ पे एक program है integer length character जो है हमारा character str1 जो है यहाँ पे दिया गया है तो यहाँ पे character कितने character और यह str का length पूछा जा रहा है मतलब समय में आ रहे हो str का length पूछा जा रहा है कितने length का है तो देखो एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौग दस यारा बारा तेरा तो इस टाइप का प्रोग्राम के questions जो है आपको देखने को मिलेंगे इसी टाइप के output वाले questions आप आते ही आते है ठीक है तो यह रहा फिर आपका जाएगा 6 में तो वाट विल विल विदा आउटपूट आफ्टर एक्जिक्यूशन फॉलोविंग स्टेटमेंट तो इंटीजर है आई 065 है जे है 65 तो परसेंडी परसेंडी आई और जे पूछा गया है तो बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे आई जे है सिंपल तो 065 और जो है हमारा 65 इसका एंसर आजाएगा तो इसका एंसर वो गलत है क्यों क्योंकि 065 जो हमारा यह डेसिमल वैल्यू है डेसिमल वैल्यू हमें क्या देना है वह यह सौरी ऑक्टल वैल्यू है क्या है ऑक्टल वैल्यू है और हमें क्या करना है डेसिमल में कनवर्ट करना इसे जब डेसिमल में इसे कनवर्ट करोगे तो यहाँ पर यह decimal में convert करने के लिए मैं बताऊंगा वहाँ पर कि किस तरीके से decimal convert होता है तो 5 पहले 0 से करेंगे फिर प्लस 6 into 8 इस से करेंगे फिर आपका आ जाएगा 0 into 82 तो यह तो हमारा 0 term आ गया 48 आ जाएगा इसका इंटू करोगे तो यह आ हमारा 815 मतलब कि 0 यहाँ पर 1 हो जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा 5 तो इसका वैल्यू हो जाएगा 53 तो यह decimal में हमारा convert हो गया ठीक है यह decimal में convert हो गया मैं बताऊंगा conversion वाले जब chapter आएगा binary to octal to decimal उसका भी questions एक ले करके आऊंगा तो यह हमारा decimal में convert हो गया अब जो हमारा i का value है वह हमारा i का value हो गया 53 और j का value j तो पहले से decimal में तो वह हमारा 65 है तो अब इसका जो output हो जाएगा वह हो जाएगा 53 और 65 ठीक है तो यह रहा इसका simple सा question का answer in a two pass assembler the object code generation is done during the जब दो पास करते हैं generation तो कौनसा कॉनसर जैंडरेशन में जो है यह पास होता है इन two pass assembler the object code generation is done जब दो पास करते हैं से अबर में तो object code का 잡लरेशन जो है यह कभ होता है तो वह second pass में होता है second pass में होता है इसे याद कर लेना यह सब questions को ठीक है याद करने वाली Jack सब कुष्शन रें, program which interprets each line of high-level program at the time execution is called, is called interpreter, each line, एक एक अक लाइन को, जो है, वो execute करता है, एक एक लाइन को जो है, execute करता है, high-level programming language, ठीक है, तो यह रहा, अब जो है हमारा 9 number में, वो क्या है, which of the following is a single user operating system, single user operating system, तो वो कौन सा है, ms-dos, जो है हमारा single user ms-dos 말고 single user operating system तो ये याद दखेख नाeral leser operating system क्या है MS-dos है ठीक है अवा मारे 10 नमबर में यह output वाले question है study था following statement 4 i is equal to 3 i give archery है और यहां पर देखना यहां पर गलत कितले ही हैं यहां पर inter- pubар in TeSI Aiene Online युहër मत मनना इंत इंपपर इनिसलाइस कर देना आई को, तो इंट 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 इन इस एकल टो 3 है, आई less than 15 है, और फिर आई प्लस इस उकल टो 13 मतलब कि इसका वैल्यू है, आई प्लस 13 ठीक है, इस तरीके से हम लोग लिखते हैं इसे, तो अब हम से पुछा गिया है, आई का वैल्यू और फिर आई प् यहाँ को बढ़ा कितना 3 से तो 4 को भढ़ा देगा तो हो जाएगा 7 एहाँ पर 7 यहाँ पे अब यहाँ पर एक और इंक्रीज होगा अब यहाँ के वैल्यू क्या हो गया i का value हो गया 8, अब यहां पर i का value 8 होगया, यहां से check करेगा, i का less than है 8 से, जी, बिलकुल May 8 से, अब यहां पर i की value को 3 से increase कर देगा, तो i की value यहां पर 8 है, अब क्या करेगा, 3 बढ़ा देगा, तो कितना हो जाएगा, फेलाएवन नो जाएगा अब 11 जो है ह Öपन की बिल्कुल भी बड़ गई तो अब यहां आउट्पुट हो गया तो यह रही कुछ दस कुछिंस हैं दस कुछिंस हम लोगों ने लिए कुछ आउट्पुट वाले कुछ लिए और कुछ अभी यह फरस्ट जो है लेक्चर्स था मतलब कि फरस्ट पार्ट है यह भी और पार्ट आएंगे तो अगर थोड़ा बहुत भी क कमेंट करना हमें और उसी टाइप से कंप्यूटर के मैं कुछिंस की प्रैक्टिस करवाऊंगा है करवाऊंगा उस पर तो आप लोग जरूर से जरूर वहाँ पर आ सकते हो और जो है बैच के लिए आप डॉट बैच है मारे पास जितने भी सारे रिकॉर्डिंग्स है सारे अब लेबल हैं वहाँ पर सारे चैप्टर्स के तो आप जा करके वहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्सर में सभी चीज का लिंक दिया गया है तो आप वहाँ से हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हो थेंक्यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो